Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूरोपियन क्रिकेट टी टेन की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Tunbridge Wells versus Austria cricket Tigers के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाने वाले, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जाने वाले, कौन से प्लेयर्स हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाले, वो सारी डिटेल्स इस वीडियो में कवर कर लेते हैं। पिच रिपोर्ट के बारे में देख लेते हैं, प्लस रिसेंटली अभी जस्ट आधे घंटे पहले जो मैच खत्म हुई है वो भी सारे स्टेट्स आपको इस मैच का इस वीडियो के अंदर ऐड किए गए हैं, तो सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। तो चलिए भाई बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन मेरी सी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, यहाँ तक आ गए हो तो यूट्यूब को आप सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आगे सारी जो टूर्नामेंट है हम लोग कवर करने वाले हैं। ये ये टूर्नामेंट हो गई, इसके बाद शारजा टी टेन जो शुरू हो रही है वो कवर की जाएगी, बंगाल टी ट्वेंटी जो चल रही है वुमेन्स की वो भी सारी कवर की जाएगी। तो फिर वो सारी डिटेल्स आपको मिलती रहेगी, तो आप बिना किसी देरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिएगा। इस मैच की बात करें तो ये मैच रात को नौ बजकर तीस मिनट पर कार्टमा ओवल मलंगा में शुरू होगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो दोनों को हेल्प मिल सकती है, यहाँ से बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को हेल्प मिल सकती है। यहाँ से एवरेज स्कोर की माने तो एक सौ बीस के आसपास स्कोर बनता हुआ दिख सकता है। लेकिन ऑस्ट्रिया क्रिकेट टाइगर्स जो है वो एक बार 161 रन का स्कोर बड़ा कर कर चुकी है और रिसेंटली अभी जो मैच खत्म हुआ है उनका वहाँ पर भी उन्होंने 109 रन बनाया है। तो एवरेज स्कोर यहाँ से 120 130 के आसपास बनता हुआ दिखेगा, लेकिन I think शायद एक्ट की पहले बैटिंग आती है तो बड़ा स्कोर भी कर सकती है और तो ये कुछ देखने लायक चीज़ हो सकती है। यहाँ से टुनब्रिज वेल्स की बात करें तो वीरज भाटिया आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। पहली मैच के अंदर सत्रह रन किए थे, दूसरी मैच वो खेले नहीं थे। तीसरी मैच की बात करें तो सत्ताईस रन का स्कोर किए थे। वैसे ओवरऑल बात करूँ तो तीस मैच के अंदर एट नाइन्टी सेवन रन है, एक विकेट भी लिया हुआ है। लेकिन तीनों ही दोनों ही मैच में अभी तक ओवर्स तो नहीं करवाए, लेकिन बैटिंग से जबरदस्त परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं, तो हम लोग उनको हमारी टीम में लेके जा सकते हैं। यहाँ से बात करूँ एलेक्स विलियम्स जो कि अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। पहली मैच के अंदर एक रन किए, दूसरी मैच के अंदर बारह किए, तीसरी मैच के अंदर छः रन किए, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। I think ये आज की भी मैच के अंदर शायद ओपनिंग चेंज हो सकते हैं। यहाँ से बात करूँ क्रिश्चियन डेविस की तो लास्ट मैच के उनको खेलने का मौका मिले था। वैसे ओवरऑल सत्रह मैच खेले जहाँ पर टू फोर्टी एट रन है, बाईस विकेट्स भी लिए हुए हैं। लास्ट मैच में उन्होंने ओवर्स नहीं करवाई थी, लेकिन बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस भी नहीं किया था, सिर्फ एक रन का स्कोर किया था। बाकी यहाँ से बात करूँ हुगो विलियम्स जो कि पहली मैच वो खेले नहीं थे, दूसरी मैच की बात करो तो छः रन किया था, तीसरी मैच की बात करो तो दो रन का स्कोर किया था। आ, वैसे ओवरऑल देखने के लिए जाए तो सत्ताईस मैच खेले जहाँ पर छः सौ छः रन है और विकेट की बात करो तो चार विकेट्स भी लिए हुए हैं। तो ये भी टॉप ऑर्डर बैटिंग कर रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस बिल्कुल नहीं आप देख सकते होगे। ये तीनों ही बैट्समैन जो है ना ऊपर जो जो भी टॉप ऑर्डर में खेले उनके उनका अभी तक परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा है। थोड़ा सा रिस्क लेके आप नीचे के नीचे के प्लेयर्स के ऊपर थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो। आप बात करो यहाँ से मैट बार्कर की, तो पहले मैच के अंदर बैटिंग करने का तो मौका नहीं मिला था, लेकिन दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, यहाँ पर एक विकेट मिला, फिर दूसरे मैच वो खेले नहीं। तीसरे मैच की बात करो तो बैटिंग करवाते हुए पंद्रह रन का स्कोर किया था, साथ में एक ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी जहाँ पर विकेट्स उनको नहीं मिला था। ओवरऑल तेईस मैच खेले थे जहाँ पर दो सौ चौदह रन किए हुए, उन्नीस विकेट लिए हुए।
एक सौ ग्यारह ओवर्स की गेंदबाजी की है, यानी कि हर एक मैच में लगभग आपको पूरी ओवर्स करते हुए नजर आएंगे। यहाँ से बात करूँ मार्कस और रिडियन की, तो उनको तो हमें लेके जाना है, जाना ही पड़ेगा क्योंकि जनता प्यार उनको दे रही है। <laughs> कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप आपको सारी टीम में लगभग आपको और रिडियन भी मिलेंगे, तो हम हमें भी उनको लेके जाना है। इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी अच्छी चॉइस है। पहले मैच के अंदर तीन विकेट लिए थे, दो ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की थी, लेकिन इसके बाद दूसरी मैच की बात करें तो ओवर्स तो नहीं की थी, लेकिन बैटिंग करवाते हुए थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस रन का स्कोर किया था, अच्छा स्कोर किया था। और तीसरी मैच में भी छब्बीस रन का स्कोर किया, साथ में एक ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला था, लेकिन ये आपको हर एक मैच में लगभग पूरी ओवर्स करते हुए नजर आएंगे, प्लस विकेट भी निकाल सकते हैं, तो एक अच्छी चॉइस हो सकती है, हमें उनको लेके जाना है। इवन कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप भी दे सकते हैं। यहाँ से बात करूँ जॉनी शेफर्डसन, जो कि पहली मैच वो खेले नहीं थे, दूसरी मैच में चौदह रन का स्कोर किया, एक ओवर्स की गेंदबाजी की लेकिन विकेट नहीं मिला। दूसरे दूसरे मैच की बात करूँ तो दो ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट नहीं मिला, और लास्ट मैच में भी दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट नहीं मिला। तो ओवर्स तो कंप्लीट करवा रहे हैं लेकिन विकेट्स उनको एक भी नहीं मिल रहा है। तो I think ये शायद अगली मैच में मिल सकता है, होप कर सकते हैं, और हो सकता है कि अगली मैच में वो खेले नहीं। दो दो चीज़ हो सकती है, या खेलेंगे तो I think कि शायद मेरी गट फीलिंग के अनुसार एक आधी विकेट निकाल सकते हैं, या फिर आपको टीम में खेलते हुए भी नजर नहीं आएंगे। बाकी और उनके रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं, तेईस मैच खेले जहाँ पर बत्तीस विकेट निकाले, फोर फिफ्टी टू रन भी किए हुए और अच्छी अच्छी लय में भी दिख रहे थे, लेकिन परफॉर्मेंस इतना अभी तक रहा नहीं उनका। बाकी यहाँ से बात करूँ इयान मैकलिन, जो कि पहली मैच के अंदर परफॉर्मेंस करने का कोई भी मौका नहीं मिला था, दूसरी मैच वो खेले नहीं थे, हाँ सॉरी परफॉर्मेंस कर, किया नहीं था, दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट नहीं मिला था। और लास्ट मैच में दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर दो विकेट उन्होंने निकाले थे। तो इनके बारे में मैंने पहले ही बताया हुआ था कि ये बंदा कभी भी आपको दो तीन विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है, लेकिन यार जैसे जैसे आगे टूर्नामेंट जाएंगे ऐसे ऐसे हमको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ऐसे अभी इस टूर्नामेंट को अभी दो दिन बचे, दो दिन के बाद ये टूर्नामेंट खत्म हो जाएगा और दूसरा इसी इसी सीरीज में दूसरा टूर्नामेंट शुरू हो जाएगा। तो ये ये टीम आपको थोड़ी मजबूत लग रही है और आपको सेमीफाइनल या फाइनल में भी ये टीम दिख सकती है, क्योंकि यार इसमें जो प्लेयर्स हैं ना इंटर इंग्लैंड की तरफ से डोमेस्टिक खेले हुए कुछ प्लेयर हैं, तो काफ़ी अच्छी यहाँ से ये टीम परफॉर्मेंस कर सकती है। यहाँ से बात करूँ लियाम बटरी, जो कि पहली मैच तो परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला, दूसरी मैच में सिर्फ दो रन किए और तीसरी मैच की बात करूँ तो चौदह रन किए थे बैटिंग करते हुए। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स की बात करूँ तो चालीस मैच खेले जहाँ पर छः सौ उनतीस रन किए हुए और एक पॉइंट पाँच ओवर की गेंदबाजी की है, तो शायद आपको ये विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे और विकेट कीपिंग में आ, आपको शायद आ, हमारे पास दूसरे अच्छा ऑप्शन है तो हम उनको तो अभी लेके नहीं जाएंगे, हम उनको अवॉइड करके ही जाएंगे। ऐसे बात करूँ मार्क मैकलिन, जो कि पहले मैच वो खेले नहीं थे, दूसरे मैच में दो ओवर्स की गेंदबाजी की, एक विकेट लिया और तीसरे मैच में भी दो ओवर्स की गेंदबाजी की, एक विकेट निकाला था। तो एक अच्छी चॉइस हो सकती है यहाँ से मार्क मैकलिन और उनको हमें लेके जाना होगा। यहाँ से बात करूँ जॉय मैक कफरी की, तो पहली मैच में बिल्कुल परफॉर्मेंस नहीं रहा था उनका, दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट भी नहीं मिला था। दूसरी दूसरी मैच की बात करूँ तो वो खेले ही नहीं थे और तीसरी मैच में खेले थे लेकिन परफॉर्मेंस करने का कोई भी मौका नहीं मिला हुआ है। बाकी बेंच से क्रिस विलियम्स पहली मैच में ओपनिंग की थी, पैंतालीस रन किए थे, दूसरी मैच में इक्कीस रन किए थे। आज शायद एक बार फिर से आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं, काफ़ी अच्छी पिक हो सकते हैं अगर खेले तो। यहाँ से बात करूँ डेव स्मिथ की, जो कि पहली मैच के अंदर बिल्कुल परफॉर्मेंस नहीं रहा था, दूसरी मैच की बात करें तो उनतीस रन किए थे बैटिंग से।
और दो ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी जहाँ पर दो विकेट निकाले थे। तो ये एक अच्छी पिक हो सकती है हमारे, अगर खेलते हुए नजर आए तो हमें उनको लेके जाना है। यहाँ से बात करूँ माइकल वोलर की, तो पहले मैच में मैंने उनको कैप्टन बनाया था लेकिन परफॉर्मेंस बिल्कुल नहीं रहा था। दूसरे मैच की बात करूँ तो दो रन की बैटिंग से एक ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट्स भी निकाले थे, तो एक अच्छी चॉइस हो सकती है। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो, अट्ठाईस मैच के अंदर फोर्टी वन विकेट्स हैं, तीन सौ इक्यावन रन है। तो ये क्या है, फिफ्टी फिफ्टी ओवर्स की जो मैच होती है ना उनकी डोमेस्टिक लेवल पर, तो उस मैच के रिकॉर्ड से तो काफ़ी अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं। ऐसे बात करूँ बेली वाइटमैन की, तो खेलेंगे तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। लास्ट मैच वो खेले नहीं थे लेकिन खेलेंगे तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक हो सकती है, हमें उनको लेके जाना होगा। यहाँ से बात करूँ टीम एक्ट की, यानी कि टीम ऑस्ट्रिया क्रिकेट टाइगर्स की बात करें तो एहसान यूसुफ आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, प्लस दो ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, तो यहाँ से सीधी चॉइस बन जाती है। कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप देना चाहो तो इनको आप दे सकते हो। बैटिंग से पहले मैच के अंदर छब्बीस रन किए थे, दूसरी मैच में दो विकेट निकाल दिए थे, तीसरी मैच में परफॉर्मेंस इतना कुछ खास रहा नहीं था, लेकिन आपको ओवर्स भी पूरी करवाते हुए नजर आएंगे। प्लस बैटिंग की बात करो तो ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। यहाँ से बात करो बलविंदर सिंह की, तो चौदह मैचेस खेले जब दो सौ छत्तीस रन है, आठ विकेट भी हैं, तीन मैच खेले लेकिन अभी तक ओवर्स एक भी नहीं किए। बाकी बैटिंग से ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहे हैं। सड़तीस रन किए थे पहले मैच में, दूसरे मैच में जीरो रन किए थे और तीसरे मैच की बात करूँ तो सोलह रन का स्कोर किया था और बाकी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। इतना कंसल्टेंसी से आगे अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ सकते हैं क्योंकि ओपनिंग करवा रहे हो और काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस दे सकते हैं कभी भी। बाकी बात करूं यहाँ से इमरान यूसुफ की, ये हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इनको हमें मैं सीधा हमारा कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप मेरे इमरान आसिफ रहने वाले हैं। पहली मैच के अंदर फोर्टी एट किए थे, दो विकेट निकाले थे, दूसरी मैच में एक विकेट निकाला, तीसरी मैच में उनतीस रन किया, एक विकेट निकाला, तो सीधी चॉइस हो जाते हैं। बैटिंग से थोड़े से ऊपर आएंगे, प्लस ज़बरदस्त धमाकेदार बैटिंग कर लेते हैं और यहाँ से ओवर्स के ओवर्स में आपको विकेट लेते हुए भी नजर आएंगे। हर एक मैच में आप, आप देख रहे हो हर एक मैच में विकेट लेके हुए आ रहा है, तो यहाँ से सीधी चॉइस बन जाती है कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप की। स्मॉल लीग की बात करूँ तो इमरान आसिफ को हमें बनाना है। यहाँ से बात करूँ आकिब इकबाल, जो कि पहली मैच के अंदर चौंतीस रन किए थे, एक विकेट निकाला था, दूसरी मैच के अंदर सात रन किए, एक विकेट निकाला, तीसरी मैच के अंदर तीस रन किए थे बैटिंग से, दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट्स उनको नहीं मिला था, लेकिन ये भी ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, प्लस टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा रहा है, तो ये थोड़े से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इवन बैटिंग की बात करें तो चौंतीस और तीस दो बड़े स्कोर भी किए हुए हैं, तो इस टीम के अंदर भी काफ़ी अच्छे अच्छे ऑलराउंडर्स हैं, तो ये हमें नोटिस करके चलना है, हमें उनको लेके जाना है। यहाँ से बात करूँ मिर्जा एहसान, जो कि पहली मैच के अंदर दो रन किए, दूसरी मैच के अंदर चौंतीस किए और तीसरी मैच की बात करूँ तो पंद्रह रन का स्कोर किया था और बाकी ओवरऑल बीस मैच खेले जहाँ पर दो सौ चौरासी रन है और एक विकेट भी निकाला हुआ है। तो बैटिंग से थोड़े से नीचे आ रहे हैं, इसके लिए थोड़े से हम लोग उनको अवॉइड करके जा सकते हैं। बाकी आप देख सकते हो कि स्कोर तो अच्छा किया हुआ है, जब भी बैटिंग करने का चांस मिलेगा अच्छा स्कोर करके देंगे आपको। यहाँ से बात करो साहिल जदरान, जो कि तीनों ही मैच में दो दो ओवर्स की गेंदबाजी पूरी की है, लेकिन विकेट्स इनको सिर्फ लास्ट मैच में ही मिला है, तो आपको ओवर्स पूरी करवाते हुए नजर आएंगे। बाकी बैटिंग करने का चांस तो अभी तक मिला नहीं है, सॉरी एक दो बार मिला है जहाँ पर पहली मैच के अंदर जीरो में आउट हो गए और लास्ट मैच के अंदर एक रन किया था। तो ये कुछ हो सकता है कि आपको लेने लेके जाना हो तो एक अच्छी चॉइस हो सकती है। यहाँ से बॉलिंग से उनसे एक्सेप्टेशन रख सकते हो कि बैटिंग से कोई भी एक्सेप्टेशन नहीं रखेगा, क्योंकि राइट हैंडेड बैटिंग करवाएंगे, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते थे, लेकिन बैटिंग से काफ़ी नीचे आ रहे हैं। यहाँ से बात करूँ उमर तारिक, तो पहली मैच में उनको विकेट नहीं मिला था, लेकिन पिछली दोनों ही मैच से तीन तीन विकेट लेते हुए आ रहे हैं। बंदा देख सकते हो आप, पहली दूसरी मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए तीन विकेट निकाले और लास्ट मैच में भी दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए तीन विकेट पूरे निकाले थे। तो आपको हर एक मैच में लगभग विकेट लेता हुआ नजर आएगा, तो एक अच्छी चॉइस हो सकता है। हमें उनको लेके जाना है, एज अ प्लेयर लेके जाएंगे हम। और ग्रैंड लीग खेलते हो, मिनी ग्रैंड लीग खेलते हो तो इनको कुछ डिफरेंटशिप आप ढूंढ रहे हो, कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप, तो इनको ट्राई कर सकते हो। ओवर्स पूरी करवाएंगे तो एक आधी विकेट निकालेंगे तो यहाँ से पॉइंट अच्छे जनरेट करके दे सकते हैं। यहाँ से बात करूँ अहमद चौधरी की, तो लास्ट मैच दो मैच खेले, जहाँ पर पहली मैच में उनको खेलने का परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला था, दूसरे मैच में बैटिंग करने का मौका मिला जहाँ पर दो रन का स्कोर किया था। तो ये स्मॉल लीग में ज़्यादा प्रीफर नहीं करूँगा मैं ये तीनों प्लेयरों को। अदल अफजल हो गए, यहाँ से अहमद चौधरी हो गए, यहाँ से अजहर महमूद, तो इनको मैं ज़्यादा प्रीफर नहीं करता क्योंकि यार सारा तीनों का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे, प्लस इतना कुछ खास परफॉर्मेंस भी नहीं है, तो इनकी टीम में से हमें टॉप ऑर्डर ही लेना है। और बाकी ये जो नीचे बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं उनके कुछ खास इतने अच्छे स्टेट्स नहीं है, तो आप अपने अपने तौर पर कुछ रिस्क लेना चाहो तो ही ले सकते हो। बाकी मैं स्मॉल लीग में इनको प्रीफर नहीं करता। यहाँ से बात करूँ तौकीर आसिफ की, तो पहली मैच के अंदर एक विकेट निकाला था, दूसरी मैच के अंदर ओवर्स ही नहीं की, एक एक रन किया बैटिंग से, ओवर्स एक भी नहीं की, तो यहाँ से इतने ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। तो यहाँ से बेंच की बात करो तो सिकंदर इकबाल लास्ट में दोनों मैच खेलने का मौका नहीं मिला उनको अभी तक, और आदिल तारिक को भी दोनों मैच खेलने का मौका नहीं मिला अभी तक। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स की बात करो तो तीन मैच खेले जहाँ पर बारह रन का स्कोर किया, एक ओवर की गेंदबाजी भी की, तो सारे प्लेयर्स के स्टेट्स अवेलेबल है। अभी देख लेते हैं मेरी फैंटासी टीम के कौन से प्लेयर को मैं लेके जाने वाला हूँ, कौन से प्लेयर को मैं यहाँ से अवॉइड करके जा सकता हूँ। तो यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करो तो उमर तारिक को हम लेके जाएंगे। सी विलियम्स अगर खेलते हैं तो अच्छी चॉइस हो सकते हैं और उनको लेके जाएंगे। उमर तारिक दोनों ही मैच में दो दो तीन तीन विकेट लेते हुए आ रहा है, इसके लिए थोड़े से इंपॉर्टेंट रह, रह सकते हैं, इसके लिए हम लोग यहाँ से उमर तारिक को लेके जाएंगे। बाकी सी विलियम्स लास्ट मैच खेले नहीं थे। यहाँ से बैटिंग सेक्शन की बात करो तो ए यूसुफ को लिया है यहाँ से वी भाटिया और यहाँ से एम एहसान को मैंने लिया हुआ है, मिर्जा एहसान को। आप चाहे तो यहाँ से आई मैकलिन को लेना चाहो तो ले सकते हो, अच्छी पिक हो सकते हैं। बाकी कोई अच्छा ऑप्शन मुझे मिला नहीं है। यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन की बात करो तो आई आसिफ को लिया है यहाँ से एम ओरियोडन और यहाँ से ए इकबाल है और यहाँ से बी सिंह को मैंने लिया है। यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन है, यहाँ से कुछ रिस्क लेना चाहो तो यहाँ मैक केफरी पर ले सकते हो, दो ओवर्स पूरी करवाता है, कभी भी विकेट ले सकते हैं। बाकी यहाँ से डी स्मिथ अगर खेलते हैं तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, तो इनको लेके जाना पड़ेगा। बाकी यहाँ से बॉलिंग सेक्शन की बात करो तो बी वाइट मैन लास्ट मैच तो नहीं खेले थे, लेकिन अगर खेलते तो हम उनको लेके जाएंगे, अगर नहीं खेलते तो इसकी जगह पर कोई दूसरा बॉलर हम लास्ट में लाइन अप के बाद पिक कर लेंगे। लेकिन मेरी गट फीलिंग कहते हैं कि अगले मैच में वो खेलते हुए नजर आएंगे। यहाँ से एस जदरान को पिक किया और यहाँ से एम मैकलिन को मैं लेके जा रहा हूँ। एम बार्कर भी अच्छी चॉइस है, अगर खेलते हो तो हमें उनको लेके जा सकते हैं। तो यहाँ से कैप्टनशिप दी हुई है मैंने आई आसिफ और वाइस कैप्टनशिप ए इकबाल को दी है, जो कि काफ़ी रिस्की होने वाली है क्योंकि सारे जनता की जितने भी लोग हैं उनके सारे की सारे के सारे लोगों की नज़र ओरियोडन पर है। लेकिन ओरियोडन काफ़ी नीचे थोड़ी बैटिंग करवाता है और ओवर्स भी फिर दूसरे मैच में तो उन्होंने ओवर्स नहीं की थी, लास्ट मैच में सिर्फ एक ही ओवर्स की थी। और ये जो दो बंदे हैं ना टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करवा लेते हैं, दोनों दो दो ओवर्स भी करवा लेते हैं। तो इसके हिसाब से मैंने यहाँ पर कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप दी हुई है। तो ये डेमो टीम है और इसमें फाइनल लाइनअप के बाद आपको काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए दिखेंगे। तो फाइनल टीम के लिए सिंपली टेलीग्राम से जुड़ जाना और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया, प्लस आपको नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो सीधे जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाकर सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिलेगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि यार फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगी, मेरी स्मॉल लीग की टीम आपको वहीं पर मिलेगी और फैंटेसी से जुड़ी हर खबर आपको वहीं पर मिलेगी। तो यहाँ पर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि यार आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग कवर करने वाले हैं। E C L T twenty cover करेंगे, शारजा टी ट्वेंटी कवर करेंगे और बंगाल टी टी ट्वेंटी भी कवर करेंगे। सॉरी, ये ई सी एल टी टेन है और शारजा भी टी टेन है और बंगाल टी ट्वेंटी जो वुमन वाली है वो भी सारी कवर करेंगे। तो फिर इसके लिए बोलता हूँ कि आपको यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके रख दीजिएगा। बाकी पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।